अपने प्राकृतिक आवास में जानवर लगातार अपने पर्यावरण के साथ अनुकूलन और बातचीत कर रहे हैं। जिज्ञासा अक्सर उन्हें अपरिचित वस्तुओं की जांच करने के लिए प्रेरित करती है, जैसे शेर अपने क्षेत्र की रक्षा करते हैं या जंगली कुत्ते जटिल शिकार का समन्वय करते हैं। इन व्यवहारों का अवलोकन करना मनमोहक हो सकता है, जो प्रकृति की आकर्षक दुनिया में अंतर्दृष्टि प्रदान करता है। नंबर पाँच, दरियाई घोड़ा वर्सेज impala. शेरों के झुंड से बाल बाल बचकर एक impala ने खुद को एक खतरनाक स्थिति में पाता है। सूखे हुए जलाशय की कीचड़ में गहराई तक फंसा हुआ उसका संघर्ष केवल फंसे रहने से कहीं आगे था। इस दृश्य ने एक अप्रत्याशित पर्यवेक्षक को आकर्षित किया, एक दरियाई घोड़ा और उसका बछड़ा जो पास की कीचड़ से बाहर निकल रहा था, जो शुरू में एक संभावित बचाव अभियान जैसा लग रहा था, उसने एक दुखद मोड़ ले लिया। hippo शायद अपने क्षेत्र में impala की उपस्थिति से चिढ़ गया था। उसने एक जोरदार झटका दिया, जिससे impala का संघर्ष और जीवन समाप्त हो गया। देखने वाले शेर अपने प्रत्याशित भोजन से वंचित केवल क्रूर परिणाम देख सकते थे। हालांकि hippo के कार्यों को क्षेत्रीयता या चिड़चिड़ापन के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, लेकिन मानव जैसी प्रेरणाओं और कानूनी घोषणाओं को जिम्मेदार ठहराना जंगल में जानवरों के व्यवहार की जटिलताओं को सटीक रूप से प्रतिबिंबित नहीं करता है। ये घटना सवाना में जीवित रहने की कठोर वास्तविकताओं को दर्शाती है, जहां हर गलत कदम के घातक परिणाम हो सकते हैं। नंबर चार, शेर वर्सेज zebra. शेरों का एक झुंड zebra के साथ तनावपूर्ण गतिरोध में सहयोग करता है। zebra अपने आकार और शक्तिशाली किक के बावजूद खुद को बिल्ली के समान शिकारियों से घिरा हुआ पाता है। ऐसा प्रतीत होता है कि शेरों की समन्वित गतिविधियों ने zebra को नियंत्रण में कर लिया है, जो लंबे और कठिन शिकार के बाद संभावित भोजन की पेशकश करती है। हालांकि एक नवजात शिशु की उपस्थिति दृश्य में जटिलता की एक परत जोड़ देती है, जिससे शेरों के कार्यों और युवा zebra के भाग्य पर सवाल खड़े हो जाते हैं। नंबर तीन, मगरमच्छ वर्सेज impala. इस क्लिप में एक युवा impala संभवतः जंगली कुत्तों या लकड़बग्घों से भागकर एक विशाल जलाशय के किनारे पर पाया गया। वहां दो वयस्क मगरमच्छ रहते थे और एक ने कमजोर हिरण को देखा। impala ने पानी के लिए छलांग लगाई, लेकिन मगरमच्छ ने टारपीडो की तरह खुद को लॉन्च किया और तेजी से अंतर को बंद कर दिया।
जैसे ही पीछा शुरू हुआ, एक hippo, जिसका विशाल रूप एक मूक पर्यवेक्षक था, दोनों के बगल में आ गया। फिर impala और मगरमच्छ दोनों धुंधली सतह के नीचे गायब हो गए। इस पानी भरे मैदान में हिरण की किस्मत का फैसला हो गया। इस क्लिप में वाइल्ड बीस्ट की तरह इम्पालास को भी जीवित रहने के लिए पानी पीना पड़ता है। वाटरिंग हॉल में इसी तरह के खतरों का सामना करना पड़ता है। उनका छोटा आकार और कमजोर निर्माण अतिरिक्त सावधानी की मांग करता है। हालांकि उनका लाभ उनकी गति में निहित है, जैसा कि इस वीडियो में स्पष्ट है, जहां मगरमच्छ विस्फोटक तरीके से impala को बीच में ही पकड़ लेता है। जैसे ही नाटक सामने आया, संघर्ष ने अन्य दरियाई घोड़ों का ध्यान आकर्षित किया। घुसपैठ को अस्वीकार करते हुए उन्होंने हस्तक्षेप किया। नंबर दो, लकड़बग्गा attacking. इस क्लिप में केवल सबसे बहादुर शिकारी ही पूर्ण विकसित दरियाई घोड़े को चुनौती देने का साहस करते हैं। नेट सेंटीमीटर दांत और मोटी टायर जैसी त्वचा वाले ये शाकाहारी जानवर बेहद क्रोधी होते हैं और महाद्वीप के सबसे खतरनाक जानवरों में से एक होते हैं। यहाँ लकड़बग्गा स्पष्ट रूप से बीमार दरियाई घोड़े के पास पहुंचता है। हवा में फुसफुसाहट भर जाती है, शायद स्क्रैप के लिए गुहार, लेकिन दरियाई घोड़ा अनुत्तरदायी बना रहता है। इस क्लिप में एक स्वस्थ टोपी मृग के पास आने वाला लकड़बग्गा भागने का हताश प्रयास करता है। लकड़बग्गा टोपी को नीचे गिराने में कामयाब हो जाता है, जिससे वह आने वाले झुंड के लिए असुरक्षित हो जाता है। कोई मदद नहीं पहुंचती, केवल और अधिक भूखे लकड़बग्गा आते हैं। एक युवा टोपी को उसकी मां से पकड़ लिया जाता है, जिससे वह शक्तिहीन हो जाती है। इस क्लिप में zebra का एक छोटा झुंड दिखाई देता है, जो मदर टोपी के लिए आशा की एक संभावित किरण है, लेकिन हस्तक्षेप करने की बजाय उन्होंने उसे भगा दिया और उसकी संतान को भयानक भाग्य के लिए छोड़ दिया। इस क्लिप में कमजोर दिल वालों के लिए कोई तमाशा नहीं है। जंगली कुत्तों से प्रेरित होकर लकड़बग्गे हत्या करना छोड़ देते हैं और अभी भी जीवित टोपी पर भयानक दावत शुरू कर देते हैं। ये दृश्य क्रूर और बदसूरत है, फिर भी लकड़बग्गे इसका आनंद लेते हैं, जीव को टुकड़े टुकड़े कर देते हैं। इस क्लिप में यहाँ तक कि दुर्जेय शेरनी भी आज रात सुरक्षित नहीं है। ये बीमार मादा अथक लकड़बग्गा कबीले का शिकार बन जाती है। पस्त और कमजोर होकर वह उनके हमले के आगे झुक जाती है और जंगल में बीमारी के खतरों को उजागर करती है। इस क्लिप में एक अन्य घायल जानवर hippo खुद को घिरा हुआ पाता है। अपनी हालिया जीत से उत्साहित होकर लकड़बग्गे हमला करते हैं। दरियाई घोड़ा पानी में भागने का प्रयास करता है, लेकिन अथक लकड़बग्गा उसका पीछा करता है। हालांकि पानी एक निवारक के रूप में कार्य करता प्रतीत होता है और लकड़बग्गा अंततः पीछे हट जाता है।
नंबर एक, दरियाई घोड़ों अटैकिंग। इस क्लिप में अपनी सहज प्रवृत्ति का रोमांचक प्रदर्शन करते हुए दरियाई घोड़ों का एक समूह हस्तक्षेप करता है और एक खतरनाक मगरमच्छ के जबड़े से एक इम्पाला को बचाता है। हालाँकि उनकी हरकतें सचेत नहीं रही होंगी, फिर भी उन्होंने मृग को दूसरा मौका देते हुए शिकारी को सफलतापूर्वक खदेड़ देता है। इस क्लिप में एक विपरीत दृश्य में एक निडर दरियाई घोड़ा एक शक्तिशाली गैंडे के सामने लापरवाही से जम्हाई लेता है, जो इन विशाल प्राणियों के एक दूसरे के प्रति सम्मान को प्रदर्शित करता है। साझा वाटाहल पर तनाव बढ़ जाता है। दो निराश दरियाई घोड़े एक गैंडे को मुखर द्वंद्व के लिए चुनौती देते हैं, लेकिन गैंडा शांत रहता है, शांति से उनकी ऊँची आवाज वाली धमकियों को सहन करता है। आखिरकार संघर्ष बढ़ जाता है। एक दरियाई घोड़ा गैंडे को काटता है और उसे पानी में गिरा देता है। आक्रामकता के बावजूद गैंडा आश्चर्यजनक रूप से परेशान नहीं दिखता है। इस क्लिप में गंदे पानी में डूबा हुआ दरियाई घोड़ा एक छिपे हुए मगरमच्छ को महसूस करता है, जैसे ही सरीसृप पास में छिपा रहता है। इसका अंतर्ज्ञान सटीक साबित होता है। क्या दरियाई घोड़ा अपने शिकार का पता लगा सकता है? इस क्लिप में वाटाहल साझा करने के बावजूद गैंडा और दरियाई घोड़ा तनावपूर्ण संबंध साझा करते हैं। दरियाई घोड़े का खुला मुंह गैंडे के लिए लगातार खतरा बना रहता है, जो थोड़े समय के लिए पीछे हट जाता है, लेकिन अंततः वापस लौट आता है। एक दूसरा दरियाई घोड़ा इस दृश्य को खुलते हुए देखता है। केवल मामूली झड़पों के कारण ही असहज संघर्ष विराम बाधित होता है। एक अकेला गैंडा दरियाई घोड़े के साथ सामाजिक संपर्क चाहता है, लेकिन उसकी प्रगति को शत्रुता का सामना करना पड़ता है। बिना किसी डर के गैंडा अपने प्रयास जारी रखता है। तीखी नोकझोंक के दौरान अपने सींग से hippo के मुंह में छेद कर देता है। इस क्लिप में सुस्ती की रूढ़िवादिता को चुनौती देते हुए एक दरियाई घोड़ा खुले मैदान में एक ट्रक का पीछा करके दर्शकों को आश्चर्यचकित करता है। चपलता का यह प्रभावशाली प्रदर्शन इन विशाल प्राणियों की शक्ति और अप्रत्याशित गति को दर्शाता है। दोस्तों, हमें विश्वास है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो सब्सक्राइब और लाइक करें ताकि हमको मोटिवेट मिले। अगले वीडियो में ऐसे अच्छे टॉपिक लेकर फिर से जरूर मिलेंगे दोस्तों। तब तक के लिए आप अच्छा से और सही सलामत से रहे। Thank you.